Hey hi everyone, this is me Deepak K Singh. स्वागत है आप सभी का unacademy पे, my dear future IAS officers. So this is about my Telegram channel, ठीक है, आप मुझे यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। लेक्चर की PDF और लिंक्स आपको यहीं पे अवेलेबल होगी। Okay, the next one, there are two plans in Unacademy, Iconic and Plus. Okay, तो you can subscribe these courses, ठीक है। In Plus you will get access all the live classes, ठीक है, all the weekly test, all the unlimited access, all the structure course. But in Iconic you will get something extra, ठीक है, like personal guidance, ठीक है। Unacademy will provide a personal mentor to you, ठीक है, they will guide you, study planner, ठीक है, study material, expert guideline and test analysis, ठीक है। ये कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स है जो आपको मिलेंगे, ठीक है। फी की डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दी हुई है, आप देख सकते हैं, आप अपने हिसाब से कोर्स को चुन सकते हैं। इसमें प्लस और आइकॉनिक दोनों कोर्स हैं, ठीक है। यूज कोड दीपक1, ठीक है, ये मेरा कोड है दीपक1, इसको यूज करने पे आपको मेरी पर्सनल मेंटरशिप, ठीक है, आपके आंसर राइटिंग का इवेल्युएशन, ठीक है, और इसके अलावा फिर आपके जो वीकली फीडबैक हैं ये मेरी तरफ से प्रोवाइड किए जाएंगे विथ नोट्स। इसके अलावा देखेंगे you can also apply for the loan, ठीक है, zero processing fee, zero interest rate, approval in 2 hours, easily you can avail the loan. अगर घर में आपके कोई भी 15,000 से ज़्यादा इनकम कर रहा है, ठीक है, तो आप वहाँ पे इस लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, आप वहाँ से कर लें, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे 10,000 वर्थ की बुक भी unacademy की तरफ से आपको प्रोवाइड होती है, आप ऑप्शनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। 25% डिस्काउंट मिलता है आपको अगर आप जीएस के साथ ऑप्शनल लेते हैं। इसके अलावा एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट मिलता है by using my referral code, ठीक है। तो इस तरीके से आपके लिए डिस्काउंट है। दूसरा, लिमिटेड सीट्स 100 ओनली, ठीक है, 16 जून तक, ठीक है, अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो आपको weekly 1-on-1 personal mentoring session by this top mentors, ठीक है, ये आपको प्रोवाइड करेंगे। इसके अलावा देखेंगे 1 ईयर और 2 ईयर बैचेस 9 जून से स्टार्ट हो रहे हैं, तो you can subscribe this batches. Even UCSC, ठीक है, yes, you can participate in the examination UCSC Unacademy civil services championship जो 13 जून को होने वाला है सुबह 10 से 12, ठीक है। याद रखेंगे ये आपका प्रीलिम्स का समझिए कि एक प्री प्रीलिम्स एग्जाम है, ठीक है, तो उतना सीरियस लेके चलेंगे। बहुत टॉप मेंटर से आपको मेंटरशिप मिलेगी अगर आपकी रैंक आती है 1 to 50, ठीक है। Scholarship they will provide you, Unacademy physical notes, MacBook, iPhone, iPad, AirPods, ठीक है, अलॉट ऑफ, ठीक है, for you. Free test series को भी आप अनलॉक कर सकते हैं, पाथफाइंडर राइज वर्ल्ड अफेयर, ठीक है, by using this code Deepak1, ठीक है। The next one Unacademy combat scholarship test, ठीक है, ये एवरी संडे होता है, ठीक है, एवरी संडे सुबह 11 AM पे, ठीक है। You can participate by using my code Deepak1, ये बिल्कुल फ्री है, आप इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो my dear future IAS officers, let's start.
जी। चलिए फिर शुरुआत करते हैं हम लोग, ठीक है। और we will start our mission, ठीक है। The name of the mission is mission CSE, ठीक है, under Indian philosophy. And today I am happy because I am going to discuss Buddhist philosophy, ठीक है। तो this philosophy become very important, ठीक है, from examination point of view, ठीक है। एज ऑल we know, ठीक है, कि UPSC में यहाँ से क्वेश्चन जरूर आते हैं, ठीक है। चलिए, अच्छा, जब मेरी बात को समझिएगा, ठीक है, मेरी बात को समझिएगा। इस फिलॉसफी की क्लास में मैं थोड़ा सा ध्यान रख रहा हूँ, मैं मिडिल पाथ अपना रहा हूँ फिलॉसफी की क्लास में। एक्चुअली फिलॉसफी की क्लास में ना डिस्कशन ज़्यादा होते हैं, ठीक है, लेकिन कभी कभी डिस्कशन ही हो जाते हैं तो हमें ये नहीं मिलता कि हम लिखें क्या, मैटर क्या मिलेगा, ठीक है। जैसे मैंने लास्ट क्लास ली तो मैंने वहाँ पे आपको मैटर दिया कि आप लिखेंगे कैसे। इसीलिए जितनी भी क्लास होंगी ना उसमें मैं ये प्रॉपर ध्यान रखूंगा कि आप पूरी क्लास लेते समय आपको मैटर अवेलेबल हो, ठीक है। तो वो मैटर तो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा ही, साथ में डिस्कशन भी हर एक पॉइंट पे हो, क्लियर है। और क्वेश्चन जो क्लास वो थोड़ी सी कनेक्टिंग वे में रहेगी कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो जरा देखेंगे, सबसे पहले my dear future IAS officers, कल हम लोगों ने देखा था ऋता, ठीक है, जिसे आप रता भी बोलते हैं, ठीक है, कैसे यहाँ से एक धर्म आया था, ठीक है, ये तो हम लोगों ने देखा था कल, आप सभी को मालूम होगा, ठीक है। अच्छा, ये तो बात है वैदिक एज की, किसकी बात है? वैदिक एज की, क्लियर है। लेकिन लेटर वैदिक एज में इसी धर्म के ऊपर, ठीक है, ये जो मॉरल कोड ऑफ कंडक्ट है, ठीक है, इसके ऊपर पर्टिकुलर कम्युनिटी का डोमिनेंस हो गया, ठीक है, पर्टिकुलर कम्युनिटी का डोमिनेंस आ गया और उन्होंने इस धर्म के रूप को अपने हिसाब से बदल दिया, ठीक है, अपने बेनिफिट के लिए। शायद आप सभी को मालूम होगा, मैं थोड़ा सा हिस्टोरिकल एस्पेक्ट में जाऊंगा तो शायद आपको मालूम होगा कि सोसाइटी में जो सरप्लस था, ठीक है, उस पर अधिकार करने के लिए जो पर्टिकुलर कम्युनिटी है, ठीक है, उसने क्या किया कि उसने अपने आप को सुप्रीम स्टैब्लिश किया और अपने आप को सुप्रीम स्टैब्लिश करने के लिए उन्होंने धर्म के रूप को ही बदल दिया। अब जब धर्म का रूप बदला, जो मॉरल कोड ऑफ कंडक्ट था, इससे सोसाइटी में प्रॉब्लम्स राइज हो गई, ठीक है, जाहिर सी बात है प्रॉब्लम्स राइज होंगी। और जैसे ही सोसाइटी में प्रॉब्लम्स हुई तो वहां पे तीन फिलॉसफी निकल कर आती है हमारे सामने, ठीक है, इसके अगेंस्ट में तीन फिलॉसफी आती है, याद रखेंगे, क्लियर है? Yes, the first philosophy is the most important, ठीक है, that we can say Jainism, ठीक है, Jainism philosophy, the second one Buddhism, ठीक है, बुद्धिस्ट फिलोसफी, ठीक है, और the third one Charvaka, ठीक है। अब इनको हम हेटेरोडॉक्स बोलते हैं, मतलब these philosophy, जो फिलोसफी है इनका वेद में कोई किसी भी प्रकार का कोई भी मन नहीं है, इनका वेदों से कोई लेना देना नहीं है, ये वेद को नहीं मानते हैं, ये वेद के कॉन्सेप्ट के अलग में चलते हैं, ठीक है। तो उसमें जैनिज्म, बुद्धिज्म और चार्वाक तीन आए। अब समझना, जैनिज्म बात करता है सेक्रीफाइस की, वो भी एक्सट्रीम सेक्रीफाइस, ठीक है। संलेखना आपने सुना होगा, संलेखना विधि, मैं आपको इजी एग्जांपल्स देता हूं जिससे कि आप समझ पाए। तो maybe you heard about the संलेखना विधि, ठीक है। तो Jainism always talk about the संलेखना, कि एक्सट्रीम सेक्रीफाइस, एक्सट्रीम ऑस्टेरिटीज, ठीक है, कितना त्याग करो, इतना सेक्रीफाइस करो, ठीक है, कि जब यह आत्मा शरीर को छोड़कर जाए तो यह जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाए। ये बात करता है Jainism. At the same time Charvaka कहता है, ठीक है, कि भाई शरीर का सुख ही सबसे बड़ा सुख है, ठीक है, ये मटेरियल कल्चर को मानता है, ठीक है, मतलब शरीर का सुख ही सबसे बड़ा सुख है। ये कहता है उधार मांग के घी पियो चलेगा, ठीक है, लेकिन शरीर का सुख सबसे बड़ा सुख है। तो एक तरफ ये बिल्कुल बात करता है कि भाई प्लेजर की बात करता है, extreme pleasure, are you getting the point, extreme pleasure, ठीक है। और same time Jainism talk about extreme sacrifice, ठीक है, एक्सट्रीम सेक्रीफाइस। तो वही बीच में फिर आप क्या बचेगा, मध्यम मार्ग, मिडिल पाथ। और जब ये रास्ता मिडिल पाथ वाला आएगा तो यहीं पे आएगा बुद्धिज्म। तो बुद्धिज्म क्या है बच्चों, बुद्धिज्म यहीं पे डेवलप होता है मिडिल पाथ में। I hope you get my point, ठीक है, what I am trying to say, are you getting my point, बताइए। Jainism extreme sacrifice, extreme austerities, Charvaka only pleasure, extreme pleasure, उधार मांग के घी पियो चलेगा, लेकिन सबसे बड़ी चीज क्या है जीवन में, प्लेजर है, मटेरियल, भौतिकता को आगे बढ़ाता है। जैनिज्म त्याग को कहता है। वही बुद्धिज्म आता है, कहता नहीं, नो एक्सट्रीम प्लेजर और no extreme sacrifice, use middle path, ठीक है। और यहीं से बुद्धिस्ट की philosophy I, and today we are going to discuss this philosophy of the Buddhism, ठीक है। तो I hope you can correlate these words, ठीक है। Let me clear the sheet, okay. हाँ देखिए, अब यहां पे आई बुद्धिस्ट फिलोसफी, ठीक है। अब but the next question is कि सर बुद्धिस्ट हेटेरोडॉक्स क्यों हुए, क्या हमारे वेदास में क्या कोई प्रॉब्लम है? एक क्वेश्चन आएगा ना, क्या हमारे वेदास में कोई प्रॉब्लम है? There is any मतलब लाइक जो फैलिबिलिटी है, ठीक है, कुछ फॉल्स है, कुछ फॉल्स डिफाइन किया गया है कि आखिर बुद्धिस्ट वेदास के अगेंस्ट में क्यों गए। तो बुद्धिस्ट में गौतम बुद्ध का सबसे पहला कहना क्या था, उन्होंने जो सबसे पहला सेंटेंस बोला, उन्होंने बोला कि अगर हम वैदिक मंत्र का गलत प्रयोग कर सकते हैं तो वेद हमारे किस काम का। Are you getting the point? ठीक है, are you getting the point? Yes. Means वैदिक, अगर वैदिक मंत्रों का गलत एक्सप्लेनेशन हो सकता है, रॉन्ग वे में एक्सप्लेनेशन किया जा सकता है, तो आखिर ये वैदिक मंत्र हमारे किस काम के? तो बुद्धिज्म इस पे स्ट्रेस ज्यादा डालता है। बुद्धिज्म वेद को क्रिटिसाइज नहीं करता है, बुद्धिज्म कहता है कि यूज your mind. ठीक है, वेद में लिखा है कि कॉन्सेप्ट लिखा हुआ है कि गंगा का पानी जो है वो सबसे अच्छा होता है, आप गंगा जल पिए सबसे शुद्ध होता है, सबसे पवित्र होता है। लेकिन आप कानपुर का गंगा जल पी लीजिए, आपकी आत्मा का परमात्मा के साथ तुरंत मिलन हो जाएगा। बुद्धिज्म, गौतम बुद्ध यहां पे कहते हैं कि पर्सन को अपने माइंड का यूज करना चाहिए, अपने विजडम का यूज करना चाहिए। मैं वेद के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन जिसके मंत्रों को, जिसके एक्सप्लेनेशन को गलत किया जा सकता है वह किस प्रकार सही है, ठीक है, वो किस प्रकार सही है। तो यहीं से बुद्धिस्ट फिलोसफी का पहला पॉइंट आया, ठीक है, जो लोग भी बोलते हैं कि Buddhist philosophy talk about ethical regulation. ठीक है, लिख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आपको आंसर राइटिंग में लिखना पड़ेगा। Ethical regulation, are you getting the point? हाँ, मतलब Buddhist philosophy talk about the ethical regulation, means क्या सही है क्या गलत है वो आप वैदिक मंत्र नहीं, अपने विजडम से करो। अगर वेद की चीजों को पढ़ो, मंत्र को पढ़ो, तुम्हारा दिमाग कहता है ये तो सही है, एक्सेप्ट। तुम्हारा दिमाग कहता है नहीं यार इसमें कुछ फेरबदल करनी चाहिए, ये सही नहीं है, तो मत करो एक्सेप्ट, ये तुम्हारे ऊपर है। तो Buddhist was the first philosophy जिसने वैदिक जो छेड़छाड़ किए गए थे जिनमें लेटर वैदिक में, उनमें कहता है कि आप अपने विजडम का यूज करो, क्योंकि अगर विजडम का यूज नहीं करोगे तो आपका नाश हो जाएगा। सिंपल सी चीज है। Are you getting my point, what I am trying to say? Clear है? समझ रहे ना कि what I am trying to say, ethical regulation become very important, ठीक है, your own wisdom become very important. Clear है? तो the first thing is that. Second, what Buddhist philosophy talk about, जैसे एक और एग्जांपल मुझे दे देने दो। एक मंत्र है ओम सन्नो देवी, ठीक है, परिसणाय, तो सन्नो देवी लिखा हुआ है उसमें, वैदिक मंत्र है, आप गूगल पे सर्च करेंगे, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ, अब गूगल पे सर्च करेंगे ओम सन्नो देवी, अब ओम सन्नो देवी लिखा हुआ है, क्लियर वैदिक मंत्र लिखा है देवी, but what is the explanation? Explanation मतलब कि हमारे चारों तरफ संसार में दुख है, शनि देवता हमारे दुख को हर लो। अब वैदिक एक्सप्लेनेशन क्या दिया लोगों ने कि शनि देव आओ और हमारे दुख को हर लो, लेकिन सन्नो देवी लिखा हुआ है, सन्नो देवी मतलब हमारे अंदर चंचलता है, उत्तेजना है, उसको खत्म करो। मंत्र कुछ और कह रहा है, एक्सप्लेनेशन कुछ और कह रहा है। अब तुम्हारे विजडम पे है कि तुम कैसे एक्सेप्ट करना चाहते हो। इसीलिए वेस्टर्न जो थॉट वाले लोग हैं, जो वेस्टर्न फिलोसोफर्स हैं, उन्होंने बुद्ध को बहुत जगह दी। अच्छा, बुद्ध वेद के अगेंस्ट में थे, इसलिए भारत से निकाल दिए गए। भारत के फिलोसोफर जो हैं वो बुद्धिस्ट को उतना बड़े लेवल पे नहीं लेते जितना कि वेस्टर्न फिलोसोफर्स लेते हैं। और वेस्टर्न फिलोसोफर कहते हैं कि बुद्ध जो थे the first rational person in the world, ये वो पहले पर्सन थे जो हर एक चीज के पीछे लॉजिक निकालते थे। प्रतीत्य समुत्पाद, ठीक है, आगे मैं डिस्कस करूंगा इसी लेक्चर में। प्रतीत्य समुत्पाद, there is a cause behind everything, behind every effect. अगर कुछ हो रहा है तो उसके पीछे कारण जिम्मेदार है, ठीक है, क्लियर है। तो ये मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा, वहां पे आपको समझ में आएगा, ठीक है। हाँ, इको हो रहा है सच में क्या बताइए? हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ, तो that become more important. तो सबसे पहला आ गया एथिकल रेगुलेशन, ठीक है, हाँ, और फिर यहीं से डेवलपमेंट होता है, ठीक है। Next development, the second one I am going to trying to say, ठीक है, यस, नहीं, no one going to stop on the soul, ठीक है, I am going to explain, ठीक है, हाँ, just give me a point, ठीक है, हाँ, अगेंस्ट मेटाफिजिकल कॉन्सेप्ट, ठीक है, आपने देखा इसको मैंने कल पढ़ाया था, तत्व मीमांसा, ठीक है, तत्व मीमांसा, मेटाफिजिकल कॉन्सेप्ट, क्लियर है।
Gautam Buddha is totally against the metaphysical concept. मतलब एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है गौतम बुद्ध का, बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है, जो आपको मालूम होना चाहिए। गौतम बुद्ध ने बोला कि अगर एक व्यक्ति को चोट लग जाती है, ठीक है, खैर वो जो एक्सप्लेनेशन है वो पुराना एक्सप्लेनेशन, तो उसमें लगा है तीर लग जाता है, ठीक है, एरो। अब एक व्यक्ति को या किसी पक्षी को या किसी को भी एक तीर लग जाता है। अब एक व्यक्ति चोट खा गया, तीर लग गया, कुछ हो गया, तो क्या अब आप उसको देखकर ये सोचोगे कि तीर किस धातु का है, इसका तत्व क्या है, मेटाफिजिकल कॉन्सेप्ट। ये व्यक्ति क्या इसको तीर लगा तो क्या इसकी आत्मा परमात्मा से मिल जाएगी? क्या ये सच में स्वर्ग जाएगा या नर्क जाएगा? क्या इसमें जीवन होगा? क्या आप ये सोचोगे कि उसे उठाकर हॉस्पिटल लेके जाओगे? भाई आप उस व्यक्ति को जिसको चोट लगी है, तीर लगा है या गोली लगी है, कुछ भी लगा है, आप उसको सीधे सबसे पहला आपका कर्तव्य क्या है, आप उसे हॉस्पिटल ले जाओगे। आप वहां पे बैठ के ये विचार नहीं करोगे ये गोली अगर बुलेट लगी है तो बुलेट किस धातु की है, ये कौन सा मेटल है, ये तीर किस मेटल का है, ये पर्सन इस व्यक्ति में जीवन है कि नहीं है, क्या सच में इसकी आत्मा इससे आहत हुई होगी, क्या इसकी आत्मा इसके शरीर को त्याग देगी, क्या ये वही समय है जब आत्मा शरीर को त्यागती है? आप इस पे देखोगे कि आप हॉस्पिटल ले जाओगे। आपको हॉस्पिटल ले जाना चाहिए। तो बुद्ध का कहना क्या है कि सबसे पहले कि मेटाफिजिकल कॉन्सेप्ट को सोचना छोड़ दो। तो लोगों ने बोला क्यों? तो बोले अच्छा ये बताओ, आत्मा है और परमात्मा है तो सिद्ध करो। आज तक लोग यही नहीं सिद्ध कर पाए। परमात्मा है, निराकार है, कुछ लोग बोलते निराकार है, तो बोले जब जो निराकार है उसने इस संसार को कैसे बनाया? तो बोले नहीं आकार है। तो बोले आकार है तो कहां है? अब यहीं पे मामला फंस गया। तो जब अभी तक लोग यही नहीं सिद्ध कर पाए कि जो गॉड है वो निराकार है या उसका आकार है, पर्सोनिफाइड है, ठीक है कि नहीं है, जब लोग यही नहीं एक्सप्लेन कर पाए तो इसका कभी भी आंसर नहीं मिलेगा। गौतम बुद्ध कहते हैं इसका आंसर नहीं मिलेगा। इस थॉट को लेकर सोक्रेट ने कुछ बोला है, सुकरात ने, मैं आपसे थोड़ा सा डिस्कशन करना चाहूंगा। इन्हीं बुद्धिस्ट की मेटाफिजिकल कॉन्सेप्ट को लेकर उन्होंने बोला कि दो तरह के ज्ञान होते हैं, नॉलेज दो तरह के होते हैं, विजडम दो तरह के होते हैं, ठीक है। चलिए I am going to tell you the first wisdom, कि मैं आपसे पूछूं कि बच्चों this is the question, इसके चार ऑप्शंस हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है, ठीक है, और अगर तुम में से सब इसका आंसर दो, और जब तुम लोग इसका आंसर दे दोगे तब मैं आपको बता दूंगा कि इसका करेक्ट आंसर सी है।
ठीक है, are you getting my point? एक बार मैं फिर से बोल रहा हूं कि बच्चों मैं आपको एक एमसीक्यू देता हूं, ये क्वेश्चन, इसके चार ऑप्शन है ए बी सी डी, और आप सभी को 30 सेकेंड में आंसर देना है। और जब आप सब आंसर दे लोगे तब मैं आपको बताऊंगा किसका आंसर सी है। चलो जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, अब जैसे ही मैंने बोला इसका आंसर क्या होगा तो हर कोई बता देगा, क्योंकि मैंने बोल दिया है उसी शब्द में किसका आंसर सी है। तो यहां पे बोला जाता है कि कुछ ऐसे क्वेश्चन है जिनका आंसर सबको मालूम है, ठीक है, जिनका आंसर सबको मालूम है, क्लियर है। अच्छा, अब एक और क्वेश्चन है, बोले कौन से क्वेश्चन? तो बोले एक क्वेश्चन चलो मैं बताता हूं। उड़ीसा और बंगाल का बॉर्डर जहां मिलता है समुद्र के तट पे, वहां पे मेरा घर है। इस बार, ठीक है, यास तूफान से मैं बच गया, ठीक है, इस बार मैं यास तूफान से बच गया, और मैं आपसे पूछूं कि ये बताइए अगले कितने तूफानों तक मैं जिंदा रहूंगा? तुमको लगेगा ये क्या क्वेश्चन है यार। तो वैदिक क्वेश्चन ऐसे ही है, ठीक है, कि आपसे कोई पूछे कि मेरा घर जो है बिल्कुल उड़ीसा के कोस्टल रीजन पे है, यास साइक्लोन आया, इस बार मैं बच गया, हर साल साइक्लोन आता है, मेरा जीवन कितना है, मेरी उम्र कितनी है? तुम बोलोगे अजीब मूर्ख है। तो अजीब मूर्ख नहीं है, वेद में ऐसे ही क्वेश्चन है, और वेद में ऐसे 6 क्वेश्चन है जिनका उत्तर ही नहीं है, जैसे ईश्वर के आकार और निराकार के रूप को लेकर। ठीक है, are you getting the point? No logic behind it, clear है? हाँ, are you getting the point? हाँ, अरे यार मैं समझा रहा हूं, अब तुम पढ़े हो कि देखो अब एक और कॉन्सेप्ट देखो शोभित का, यार आप तो लखनऊ में रहते हो, अरे भाई ये पहले वाले का आंसर है इसका, ठीक है। तो देखिए जरूरी होता है कि आपके पास में क्वेश्चन किस प्रकार के हैं, और जब जिस टाइप के क्वेश्चन का कोई उत्तर ही ना हो तो उस पर चर्चा करने का मतलब ही क्या है। तो बुद्धिस्ट फिलोसफी मेटाफिजिकल कॉन्सेप्ट के बिल्कुल अगेंस्ट है, ठीक है, ठीक है, हाँ क्लियर है, हाँ। चलिए next question, the third one, the most important, ठीक है, that is कि बुद्धिज्म फिलोसफी जो है ह्यूमैनिटेरियन फिलोसफी है, ठीक है, ह्यूमैनिटेरियन फिलोसफी, क्लियर है? हाँ चलो, हाँ इन्हीं पे शास्त्रार्थ होता था तो समझेंगे। Let me give you the example. What about the humanitarian philosophy? So my dear future IAS officers, Buddhist philosophy was the first humanitarian philosophy because it talk about the karma. Karma जैसे, let me give you the example, ठीक है, जैसे आपने देखा होगा कि वैदिक रिलीजन ने वर्ण सिस्टम को डेवलप किया, चार वर्ण आए जिसमें कुछ सुप्रीम कहलाए और कुछ लोअर कहलाए। तो बुद्धिस्ट फिलोसफी यहां पे ये कहती है कि जब सब व्यक्ति का जन्म एक ही प्रकार से होता है तो कैसे हम कह सकते हैं कि व्यक्ति जन्म के आधार पर क्या है, बाई बर्थ आदमी उच्च है और लो है, मतलब निम्न है, हम कैसे कह सकते हैं? ठीक है, are you getting the point? How can we say? Clear है? तो पहला कॉन्सेप्ट ये, ठीक है, इनका जो एक्सप्लेनेशन था ये आम लोगों से था। तो पहला इन्होंने वर्ण सिस्टम पे चोट की ये बोलकर, ठीक है, अगेंस्ट वर्ण सिस्टम पहला। दूसरा इन्होंने कर्म को ज्यादा डेवलप किया, इन्होंने कर्म को सपोर्ट किया, ठीक है। अब कर्मा को कैसे सपोर्ट किया, ठीक है, let me give you the example, ठीक है, कर्मा को कैसे सपोर्ट किया, जैसे धर्म कीर्ति का नाम सुना होगा आपने, ठीक है, the famous logician in the world, ठीक है, the man, ठीक है, विथ लॉजिक, उससे बड़ा लॉजिशियन कोई नहीं था। तो काशी पहुंचे धर्म कीर्ति, ठीक है, काशी पहुंचे, और जब वो काशी पहुंचे तो उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया, मैं वहीं से, खैर गौतम बुद्ध ने भी इसको समझाया है, बट मैं धर्म कीर्ति का एग्जाम्पल लूंगा तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो धर्म कीर्ति ने एक पुजारी से पूछा, ठीक है, हाँ, धर्म कीर्ति ने एक पुजारी से पूछा कि अगर तुमने अपने घर में नीम का पेड़ लगाया है और तुम दिन रात यहां पूजा करते हो तो क्या भगवान उस नीम के पेड़ को आम का पेड़ कर देगा? तो पुजारी कहता नहीं। तो बोले ठीक है। बोले अगर तुम अपने घर में आम के पेड़ लगाए हो और तुम पूजा करना बंद कर दो तो क्या वो आम का पेड़ नीम का पेड़ हो जाएगा? तो पुजारी कहता नहीं। तो यहीं पे बुद्धिस्ट फिलोसफी कहती है कि कर्मा जो है वही सब कुछ है।
गौतम बुद्ध ईश्वर के नाम पे मौन होते दिखते हैं, वो चुप हो जाते हैं, वो बोलते ना वो मानते हैं कि ईश्वर है, ना वो मानते हैं कि नहीं, ना वो रिजेक्ट करते हैं, मतलब मौन है। वो क्या सोचते हैं ये किसी को नहीं मालूम है। लेकिन उनकी फिलॉसफी जो है वो कहती है कि कर्मा is everything. ठीक है, कर्मा is everything. नीम के पेड़ बोओगे तो नीम ही मिलेगा, आम नहीं मिलेगा। आम के पेड़ लगाओगे तो आम ही मिलेगा, नीम नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार से एक व्यक्ति को पूरे जीवन अपने कर्म जो है अच्छे करने चाहिए। और जब तुम अच्छे कर्म लेकर जाओगे, अब चाहे तुम जहां भी जाओ, अगर तुम ईश्वर को मानते हो तो ईश्वर के पास जाओगे, नहीं मानते हो तो जहां भी जाओगे, उस प्रकार से तुम्हारे अगले जन्म पे उसका प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, यदि तुमने नीम के पेड़ लगाए तुम आम की लालसा में तुम्हारा दोबारा जन्म होगा। यदि तुमने आम के पेड़ लगाए तो फिर आप ऐसा त्याग करोगे कि दोबारा आप उस आम के लिए आओगे ही नहीं। इस तरीके से आपकी आत्मा जन्म मरण के चक्कर से मुक्त हो जाएगी। ठीक है, क्लियर है? हाँ, are you getting the point? Yes, that become more important. Clear है? हाँ, इसको थोड़ा सा समझिएगा। तो these points become more important. तो सेकंड यहां पे आ गया, the second कर्मा। ठीक है, karma is everything. Are you getting the point? Karma is everything. Clear है? The fourth point I am going to explain is, ठीक है, अभी मैं बताऊंगा कैसे बिना सोल के जन्म होता है। The fourth point that I am going to tell you, that is all about rejection of the supremacy of Sanskrit. ठीक है, reject the supremacy of Sanskrit, reject the concept of, ठीक है, सुपरमेसी ऑफ संस्कृत। संस्कृत के सुपरमेसी को रिजेक्ट किया। देखिए इसका कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा है, जानते हैं क्या? इन्होंने बोला कि संस्कृत को पहले तो हमें संस्कृत में अपने फिलॉसफी को लोगों को नहीं देना है, ठीक है, समझ रहे हैं? मतलब जिस व्यक्ति को ज्ञान मिल जाता है या तो वो मौन हो जाता है, ठीक है, जिसको सत्य पता चल गया। तो गौतम बुद्ध ने बोला मैं मौन नहीं हूंगा, मैं संसार के सभी लोगों को, ठीक है, संसार के सभी व्यक्ति को मैं यह सिखाऊंगा और उसको सत्य का मतलब उसको सत्य का आभास कराऊंगा। और जब तक संसार से हर एक व्यक्ति को मोक्ष नहीं मिल जाता तब तक मैं मोक्ष को धारण नहीं करूंगा। इसीलिए गौतम बुद्ध को बोला गया है आपका क्या नाम है उसका, बोधिसत्व। UPSC का क्वेश्चन भी है कि बोधिसत्व कौन है? जिनको निर्वाण तो मिल जाता है, जिनको ज्ञान तो मिल जाता है, लेकिन वो मोक्ष को एक्सेप्ट नहीं करते जब तक संसार के सभी व्यक्ति को मोक्ष ना मिल जाए। तो इसीलिए माना जाता है कि गौतम बुद्ध का भी अगला जन्म होना है, ठीक है, और इससे मोक्ष की प्राप्ति, मतलब जब तक संसार में सबका मोक्ष नहीं मिल जाएगा तब तक गौतम बुद्ध बार बार जन्म लेते रहेंगे, ठीक है। ये एक कॉन्सेप्ट यहां पे है, ठीक है। Are you getting the point? हाँ, क्लियर है? हाँ, आइए। तो the most important point is that, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा मिस्टर अभिषेक ने कि सर फिर बुद्धम शरणम गच्छामि क्यों बोलते हैं? तो चलिए मैं बता देता हूं। संस्कृत लैंग्वेज एंशिएंट इंडिया में बहुत बड़े लेवल पे फैली थी, ठीक है, बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, आपके समझ में आ जाए तो बहुत बड़ी बात है। वेदांत दर्शन में शंकराचार्य का नाम सुना है, ठीक है, इसीलिए कहते हैं कि कम नॉलेज के साथ में हर कोई उछलता है, नॉलेज का होना बहुत जरूरी है, ठीक है। कुमारिल भट्ट का नाम सुना है, जिन्होंने मीमांसा दर्शन दिया था। बौद्ध धर्म इस ऊंचाई पर था कि पूरे भारत में संस्कृत में पूरा परिवार और संस्कृत को अपनाने वाला सत्य रूप से एक ही परिवार बचा था, कुमारिल भट्ट का। जब शंकराचार्य अपने घर से निकले, जब शंकराचार्य अपने घर से निकले तो जब वो शंकराचार्य जाने लगे कि मैं दर्शन लाऊंगा, मैं फिर से संस्कृत और वेदांत को और वैदिक सिस्टम को रिवाइव करूंगा, तो शंकराचार्य की जो माता जी उन्होंने बोला कि कुमारिल भट्ट क्या जाना, कुमारिल भट्ट क्या जो तोते भी थे वो भी संस्कृत में बोलते थे, उनके घर की औरतें संस्कृत बोलती थी। आप अगर गूगल करोगे तो देखोगे पूरा परिवार बैठा है और संस्कृत में संवाद कर रहा है, संवाद मतलब चर्चा कर रहा है, डिस्कशन कर रहा है। तो कुमारिल भट्ट का अपना एक अलग परिवार था जो केवल एकमात्र संस्कृत बोलते थे। बुद्धिज्म पूरे भारत में फैल चुका था इतने बड़े लेवल पे। क्यों? क्योंकि ये पाली यूज करते थे। तो जब बुद्धिज्म शुरुआत में पाली यूज करने लगे और बुद्धिज्म हाईलाइट होने लगा, तो जहां जहां पे बुद्धिस्ट मॉन्क्स जाते थे तो लोगों को तभी भी संस्कृत बोलना आती थी। तो लोग क्या बोलते थे? बुद्धम शरणम गच्छामि, बुद्धम शरणम गच्छामि। ये उनकी कम्युनिकेशन थी, ये बुद्धिज्म की कम्युनिकेशन नहीं थी, ठीक है। तो मेक क्लियर, ठीक है, are you getting the point? Make clear about it. These are the communication language of that those persons, ठीक है, who wanted to be in the part of the Buddhist Sangha, ठीक है। मुझे जो भाषा आती है और मैं किसी चीज किसी ग्रुप से अट्रैक्ट होऊंगा तो उनसे मैं उनकी भाषा में तो बोलूंगा नहीं, मैं उनसे बोलूंगा कि भाई बुद्धम शरणम गच्छामि, ये मेरी फीलिंग है, तो उस समय के लोगों की फीलिंग थी। तो इसे बुद्धिज्म ने नहीं दिया था कि बुद्ध ने बोला कि बुद्धम शरणम गच्छामि बोलो, नथिंग लाइक that, ठीक है। These are the communication language that was used by the peoples of the ancient time period, ठीक है, who wanted to be part of the Buddhist Sangha. Clear है? हाँ, are you getting the point? तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इसीलिए यहाँ पे संस्कृत को रिजेक्ट किया और इन्होंने पाली का यूज किया, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा कोरिलेट करने दो पाली का, ठीक है। अब पाली का कोरिलेशन क्या है, that become very important for you, ठीक है, you have to know. क्या आगे चल के जितने भी भक्ति मूवमेंट आएंगे they use Pali language? Tell me, क्या वो पाली लैंग्वेज का यूज करेंगे my dear future IAS officers? Sorry, local language का। संस्कृत लैंग्वेज पे डोमिनेंस था किनका? ब्राह्मण का और अपर क्लास का, और अपर क्लास से अच्छी संस्कृत कोई जानता नहीं था, और संस्कृत की लिमिटेशन भी थी कि केवल अपर क्लास को आती थी, लोअर क्लास में हर किसी के बस की बात नहीं थी संस्कृत को समझना। Are you getting the point? Yes. तो that's why अगर बोला जाए तो फिर लोअर क्लास के लोगों में, और जो खासकर जिनका डेवलपमेंट नहीं हुआ था, जिनको संस्कृत का नॉलेज और वेद पढ़ने नहीं दिया जाता था, तो गौतम बुद्ध ने बोला कि मुझे पाली में प्रीच करना है, ठीक है। और इसी को आप हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में देखोगे। कैसे देखोगे? जब बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने बोला कि, या फिर जो पैनल, पूरा पैनल था उनका, पर्सनल नहीं था लेकिन नाम लोग लेते हैं तो पैनल था, तो याद रखेंगे जब उस पैनल में उन्होंने बोला कि हमें संविधान में ऑफिशियल लैंग्वेज में संस्कृत को ऐड करना चाहिए, तो नेहरू वाज टोटली, नेहरू जी जो थे वो उन्होंने टोटली उसको अगेंस्ट किया, बोला नहीं, जो आम आदमी की भाषा होगी हम उसको लाएंगे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट कहां से आता है? ये बुद्धिज्म से आता है। क्यों भक्ति मूवमेंट में जितने भी संत थे वो वर्नाकुलर लैंग्वेज में प्रीच करते हैं, ये यहीं से आता है। क्यों राजा राम मोहन रॉय का जो ब्रह्म समाज था वो केशवानंद के टाइम में वर्नाकुलर लैंग्वेज में आ गया? क्यों विवेकानंद ने वर्नाकुलर लैंग्वेज का यूज किया? दयानंद सरस्वती ने क्यों यूज किया? क्योंकि ये आम लोगों की भाषा है, इससे कम्युनिकेशन डेवलप होता है, ठीक है। तो the fourth point जो इसका वैल्यू एडिशन आपको दिखेगा, क्लियर है। तो that's why these 4 points become more important, ठीक है। तो आप यहां पे रखना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। Ethical regulation against metaphysical concept, humanitarian philosophy and reject the supremacy of Sanskrit and accept, ठीक है, पाली, ठीक है, for their communication. These are the 4 important points, ठीक है, that become very important, ठीक है, from the perspective of the Buddhist philosophy, ठीक है। चलिए, अच्छा, अब गौतम बुद्ध को जो ज्ञान हुआ तो वो 4 हुए थे, ठीक है। पहला था कि life is full of suffering, संसार जो है वो दुखों से, या जीवन जो है वो दुखों से घिरा हुआ है। इन्होंने लोगों को समझाया दुख मतलब, चलिए देखते हैं दुख है कि नहीं है बताइए, ठीक है। मतलब लोगों ने बोला है, इन्होंने बोला कि संसार जो है वो दुखों से भरा हुआ है और सफरिंग है अ कॉज, और दुख के कारण है। तो बोले, लोगों ने पूछा क्या कारण है, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि दुख के कारण क्या है, इन्होंने बोला कि जन्म, मरण, डिजीज, बर्थ, ठीक है, और डेथ, क्लियर है, सफरिंग्स, ऑल सफरिंग्स। मतलब जब एक बच्चे का जन्म होता है तो रोता रहता है, ठीक है। अच्छा, फिर वो पूरे समय जितना जीवन जीता है उसमें उसको रह रहकर बीमारियां होती हैं, ओल्ड एज होगा, बूढ़ा होगा, हर एक व्यक्ति को एक दिन बूढ़ा होना है, ठीक है, ठीक है, are you getting the point. तो बोला जाता है कि बूढ़ा होगा, ठीक है। तो बोला कि अगर व्यक्ति बूढ़ा होगा, कष्ट होंगे, बीमारी होगी, फिर मृत्यु होगी। अब लोग घबरा गए। अब लोगों के मन में आया कि यार हम सबको एक दिन बूढ़ा होना है, हमको बीमारी होगी, हमको मृत्यु होगी। लोगों में निराशा फैल गई, पेसिमिस्ट बोलते हैं, ठीक है। लोग बोले कि यार बुद्ध जी ये बताइए, आपने ये तो बता दिया कि दुख के कारण क्या है, ठीक है, क्लियर है, are you getting the point. तो बोला गया कि दुख ये कारण क्या है, ये तो मतलब आपने बता दिया, इससे तो हम लोग घबरा गए हैं और इससे तो समाज में सभी लग रहा है कि अब क्या करें, क्या पैसा कमाएं, क्या जीवन जिए, क्या करें, कुछ मतलब ही नहीं है। जब सभी को मरना ही एक दिन, तो क्यों ना उस दुख से पहले मृत्यु पाले। एक निराशा फैली। तो फिर गौतम बुद्ध ने बोला कि नहीं, ठीक है, no need to worry, cessation of suffering है, दुख निरोध है, ठीक है, हमें दुख का निरोध जो है, ठीक है, वो कर सकते हैं, ठीक है, दुख को खत्म किया जा सकता है। और इसको खत्म करने के लिए आपके पास जो रास्ता है उसे इन्होंने बोला कि अष्टांगिका मार्ग, ठीक है। तो उन्होंने फिर लास्ट में दिया अष्टांगिका मार्ग, मतलब दुख निरोध मार्ग है। इस मार्ग का यूज करके हम दुख को खत्म कर सकते हैं। अब क्या होगा कि अब आप में से बहुत सारे लोग ये होंगे, लेकिन सर दुख तो होगा ना, लेकिन सर जैसे मुझे मालूम है लिमिटेशन जो सोच की है वो क्या हो सकती है। अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे तो सर आदमी तो बूढ़ा होगा ही, आदमी की मृत्यु तो होगी, तो फिर क्या होगा। तो फिर मैं आपको यहाँ पे ये कहना चाहता हूँ कि गौतम बुद्ध का ये कहना था कि ये तो सर ये साइकिल है, ये तो पूरा होगा, लेकिन जैसे समझना मेरी बात को, जैसे आपको फीवर है तो कोई डॉक्टर बोल दे आपको बस फीवर है आप ठीक हो जाओगे, ठीक है। डॉक्टर बोल दे अरे आपको 103 डिग्री फीवर है, अब आप देखो दुख, समझ रहे हो, आपको 103 डिग्री ही बुखार था, फीवर इतना ही था। आप दो डॉक्टर के पास जाइए, ठीक है, मतलब दो डॉक्टर हैं, एक डॉक्टर ने आपसे बोला आपको फीवर है, मैं दवा लिख देता हूं, कल आप ठीक हो जाएंगे, आपको कोई दुख नहीं है, चले आओगे, कल ठीक हो जाओगे, प्रसन्न हो। एक ने बोला अरे आपको 103 डिग्री बुखार है, 103, अरे अब आपको बुखार वो पहले वाला ही था, लेकिन दुख कितना होगा वो तुम्हारी आत्मा जान सकती है, तुम जान सकते हो, तुम्हारा शरीर जान सकता है। क्यों? तुम्हारी आधी बीमारी तो वहीं से शुरू हो जाएगी। तो 103 डिग्री बुखार, और 103 डिग्री बुखार है मेरे को, समझ रहे हो भाई, यहीं पे तुम्हारा अंत शुरू हो जाना है, ठीक है। हाँ, are you getting the point? Clear है भाई? यहीं से प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, ठीक है। These are the points that become very important, clear है? और यही चीज यहां पे पूरी तरीके से एक्सप्लेन की गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं, ठीक है। अच्छा, फिर लोगों ने सेकंड, आपने एक कन्फ्यूशियस का नाम सुना होगा मे बी, ठीक है, कन्फ्यूशियस का नाम सुना होगा, ठीक है, that become more important, ठीक है। कन्फ्यूशियस ने क्या बोला तो मैं आपको बता दूं कि बहुत, जब वो किसी के यहाँ पे जाता था, चाइनीज थिंकर है वो आदमी, बुद्धिज्म जब वहां पे गया तो उसी में से एक कन्फ्यूशियनिज्म आया, ठीक है, मैं आगे बताऊंगा वो क्या है। कन्फ्यूशियस का डेवलपमेंट हुआ, तो कन्फ्यूशियस जो था, ठीक है, वो गया वहां पे और जाने के बाद क्या बोला मालूम है आपको? वो गया और जिसका भी हैप्पी बर्थडे मनता था तो उसके यहाँ जाता था और रोने लगता था, मतलब उसके यहाँ जाए और जाके और एक वो डमरू लेता था और डमरू बजाते हुए रोने लगता था। डमरू नहीं कह सकते, एक ऐसी डमरू टाइप का था बजाने वाला, उसका नाम मैं भूल रहा हूँ, ठीक है, तो वो रोने लगता था, ठीक है, हाँ, तो वो रोने लगता था। अब जब वो रोने लगे तो लोग पूछे क्यों रो रहे हो, तो बोले इसने अपने मृत्यु की ओर एक कदम बढ़ा दिया है, मतलब ये आदमी अब अपनी मृत्यु को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ रहा है, समझ रहे हो, जिसे आप हैप्पी बर्थडे कहते हो, कन्फ्यूशियस कहता है, वो कन्फ्यूशियस रोने लगता था, वहां पे जाता था उनके यहाँ पे जाता जरूर था लेकिन डमरू बजाए और रोने लगे। अब समझो ये एक मैसेज है, ये ऐसे समझाया जाता है ताकि आपको एक मैसेज पता चले। Are you getting the point? ठीक है, तो ये चीज समझाता है कि कैसे एक इंसान अपने ही मृत्यु के पास जाने के लिए कितना खुश हो रहा है। क्लियर है? तो ये एक कन्फ्यूशियस का डेवलपमेंट था जो उन्होंने बुद्धिस्ट फिलोसफी को अपने रूप में एक्सप्लेन किया था, ठीक है। हाँ, तो यहां से एक डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ, ठीक है, यस।
चलिए उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। तो याद रखेंगे, सब कुछ तो समझ लिया, बस एक ही चीज दिमाग में घुस गई, ठीक है, कि ये जो जन्म है यही ना हो तो सब खत्म हो जाएगा, सब मामला, सारे दुख खत्म है, ठीक है। हाँ क्लियर है, हाँ, तो that become more important, ठीक है। तो my dear future IAS officers, सबसे पहले जो डेवलपमेंट फिलोसफी का निकला वो निकला कि जन्म से ही अगर रिबर्थ से मुक्ति मिल जाए तो सारे प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगे, पहला। और दूसरा फिर निकला कि रिबर्थ से मुक्ति कैसे मिले, आखिर जन्म होता क्या है। तो इसको लेकर गौतम बुद्ध का जो फिलॉसफी है उसे हम कहते हैं द्वादश निदान, प्रतीत्य समुत्पाद। सुना है आपने, प्रतीत्य समुत्पाद, ठीक है, समुत्पाद, ठीक है, मतलब द्वादश निदान, द्वादश, ठीक है, निदान। Are you getting the point? Yes, become very important, ठीक है, ठीक है, द्वादश निदान, that become more important. अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, ठीक है, प्रतीत्य समुत्पाद बात करता है कि कुछ भी इफेक्ट उसके पीछे कॉज सबसे बड़ा पॉइंट है, ठीक है। तो there is a cause behind every effect, जो कुछ भी होना उसके पीछे कॉज। तो याद रखेंगे बुद्धिस्ट फिलोसफी कॉज पे बहुत ज्यादा स्ट्रेस देता है, कारण पे, ठीक है, और उसी को हम लोग कहते हैं प्रतीत्य समुत्पाद। Try to find out the cause, are you getting the point? Try to find out the cause, इसी को कहते हैं प्रतीत्य समुत्पाद। और जब इन्होंने कॉज को ढूंढा तो गौतम बुद्ध के हिसाब से द्वादश निकले, द्वादश मतलब 12, ठीक है, क्लियर है, हाँ, are you getting the point? हाँ, तो यहां से डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ, ठीक है, हाँ। चलिए नेक्स्ट हम लोग आते हैं प्रतीत्य समुत्पाद, the doctrine of dependent origination, ठीक है, हाँ, देखेंगे ये 12 जो पॉइंट थे वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि सबके सबसे पीछे कॉज क्या है। तो सबसे पहला कॉज क्या है, वो है जरा मरण। जरा मरण बोला गया, जरा मरण मतलब ओल्ड एज एंड डेथ।
ठीक है, हाँ क्लियर है। Old age and death are caused by birth, are you getting the point? और rebirth cause the whole chain of the worldly suffering. After a man is caught in the wheel of the world disease, old age, suffering, death, etc. तो इन्होंने द्वादश निदान में सबसे पहले बात क्या बोली कि एक व्यक्ति की जो मृत्यु है वह निश्चित है, मतलब जरा मरण, मतलब एक पर्सन को डिजीज होगा, ओल्ड एज आएगा, सफरिंग होगा, डेथ होगा, ये तो फिक्स है। तो लोगों ने पूछा आखिर ऐसा क्यों होगा? तो इसके पीछे कॉज दिया गया क्योंकि उसका बर्थ होना है, मतलब रीबर्थ। अगर उस व्यक्ति ने जन्म लिया है तो उसको ये सारी चीजें होनी है। तो लोगों ने बोला कि भाई बर्थ क्यों हुआ है? तो बोला गया बिकमिंग भाव। बिकमिंग भाव मतलब उसके अंदर से चंचलता आई, एक क्लिंजिंग आई, एक अटैचमेंट आया जन्म लेने का। मतलब जो समझना, जिस प्रकार से एक दीपक जो दिया होता है, आपने सुना होगा, ठीक है, एक जो दीपक होता है वह बुझते समय उस दीपक से दूसरे दीपक को जला दिया जाता है। Are you getting the point? तो एक दीपक जो है वो बुझते हुए दूसरे दीपक को जला देता है, तो इसका कर्म उसमें चला गया, इसका अंत तो हो गया, लेकिन ये अब यहां से उस नए रूप में आ गया है। तो गौतम बुद्ध कहते हैं कि सोल नहीं होता है, जो होता है वो हमारा कर्म होता है। हमारा कर्म हमें भाव देता है और वही भाव हमें जन्म देता है। समझ रहे मेरी बात को? थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। भाव मतलब आपके अंदर ये भाव चक्र होता है, मतलब आपके अंदर जन्म लेने की सोच, प्रवृत्ति जन्म लेती है, ठीक है, भाव चक्र का जन्म होता है। जैसे आप बोलेंगे भाव कैसे आया, तो भाव ऐसे आया ताकि आपको अटैचमेंट रह गया। अटैचमेंट कैसे आया, आखिर इस संसारिक मोहमाया में अटैचमेंट कैसे डेवलप हुआ? तो बोले क्योंकि आपके अंदर तृष्णा है, क्रेविंग है, एक्सट्रीम डिजायर है। तो बोला ये एक्सट्रीम डिजायर कैसे आया? ये ऐसे आया क्योंकि आपने कुछ चीजें फील की है, सेंसेशन है। तो बोला फीलिंग कैसे आई है? तो बोला आपने कुछ चीजें स्पर्श की हैं, ठीक है, आपने कुछ चीजें क्या की हैं, स्पर्श की हैं, कांटेक्ट की हैं, क्लियर है। और बोला गया कि भाई स्पर्श क्या है? तो बोला कि स्पर्श मतलब जो आपके सडायतन ने स्पर्श किया है, सडायतन मतलब sense organs, eyes, ears, nose, tongue, skin, इन सबने जो स्पर्श किया था, ठीक है, उसी स्पर्श के कारण, ठीक है, वही स्पर्श है आपके जो सडायतन ने किया। जो समझेंगे एक लाइन में, फिर अभी क्लियर हो जाएगा जब मैं उल्टा चलूंगा, ठीक है।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट, नेम एंड फॉर्म, नाम रूपा। तो बोला गया स्पर्श कैसे आया? तो बोला गया कि ये तो साइकोफिजिकल बॉडी है। जब एक बच्चे का जन्म होने वाला होता है, जब वो अपनी मां की गर्भ अवस्था में होता है, ठीक है, गर्भ में होता है, वूम ऑफ the mother, ठीक है, तो उसमें कॉन्शियसनेस जन्म होती है। कॉन्शियस को बोला गया नाम रूप। तो सडायतन मतलब आपके सिक्स सेंस ऑर्गन्स कैसे डेवलप हुए? जब आपके कॉन्शियसनेस डेवलप हुई। बोला कॉन्शियसनेस कैसे डेवलप हुई? तो बोला गया क्योंकि आपके संस्कार, ठीक है, प्री डिस्पोजिशन मतलब इग्नोरेंस, मतलब deposition preceding the preparing of the certain activity. Are you getting the point? जैसे bodily fabrication, verbal fabrication, mental fabrication, कुछ आपके अंदर चाहत रह गई थी, वो आपके संस्कार है, आपके कर्म है, ठीक है। तो बोले कि ऐसे कर्म आखिर क्यों आ गए कि मैं फिर से जन्म मरण मृत्यु, फिर से जन्म हुआ, फिर से मुझे बीमारी झेलनी पड़ेगी। तो लास्ट बोला गया क्योंकि आपके पास में अविद्या है, इग्नोरेंस, ठीक है। Are you getting the point? हाँ, तो आपके पास क्या है? अविद्या, इग्नोरेंस है। Are you getting the point? Yes. आइए अब यहां से देखते हैं, ठीक है, क्लियर है? यस, ठीक है। चलिए तो देखिए यहाँ पे अविद्या, ठीक है। अब आप इग्नोरेंस करेंगे, अविद्या की बात आएगी। अविद्या मतलब समझेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है पॉइंट, ठीक है, कि ignorance is caused by desire. Are you getting the point? जब हमें अविद्या होती है, जब हमें ज्ञान नहीं होता है, ठीक है, तो हमारे कर्म उस हिसाब से हो जाते हैं, जैसे बुरे कर्म और अच्छे कर्म। अब अगर हमें हमारे कर्म अविद्या से जुड़े हैं, ठीक है, तो वो हमारे संस्कार को जन्म देता है। ये हमारे संस्कार हमारे अंदर कॉन्शियसनेस को जन्म देता है। जब ये कॉन्शियसनेस आता है तब हमारे अंदर नाम रूप आता है। नाम रूप से हमारे जो सिक्स ऑर्गन जो फील करते हैं वही हमारा स्पर्श है, और वही स्पर्श हमारा वेदन है, और वेदना के बाद यही हमारी तृष्णा बन जाती है, और यही तृष्णा हमारे अंदर उपादान देती है, हम भाव चक्र में आ जाते हैं, और इस प्रकार से हमारा जन्म होता है, और फिर हमें मृत्यु और सफरिंग, डेथ, सफरिंग, डिजीज और ओल्ड एज को सफर करना पड़ता है, ठीक है। हाँ, क्लियर है? Yes. Are you getting the point? हाँ, ठीक है, yes. Are you getting the point? अविद्या की बात हुई, अविद्या, अविद्या किसी भी प्रकार से हो सकती है, ठीक है। तो इसे बोला गया है द्वादश निदान, मतलब आत्मा ना हो तब भी आप अपने संसारिक मोह माया बंधन में फंस गए, ठीक है, मृत्यु के टाइम आपको कष्ट रहा, ठीक है, यही आपको अगले जन्म में फिर से लेकर जाएगी। Are you getting the point? तो यहां से ये चीज डेवलप होगा, ठीक है। हाँ, चलिए ठीक है जी हाँ, साइकिल, ठीक है। चलिए आप देखेंगे यहाँ पे तो बोला गया इससे फिर मुक्ति कैसे पाए, तो जरा समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। गौतम बुद्ध ने बोला कि ये एक जंजीर की कड़ी है, ठीक है, और अगर हमें इसको एंड करना है, ठीक है, तो हमें इसमें तृष्णा को खत्म करना पड़ेगा। अगर हम इस जंजीर की कड़ी से एक कड़ी को भी तोड़ दें तो जंजीर क्या हो जाएगी, अलग अलग हो जाएगी, और एक व्यक्ति जो है वो जीवन मरण के चक्कर से मुक्त हो जाएगा, मोक्ष को प्राप्त कर लेगा। वो तृष्णा एक्सट्रीम डिजायर को लेकर उन्होंने डेवलपमेंट किया। तो बोला कि एक्सट्रीम डिजायर क्यों नहीं आएगा, आखिर इसको कैसे तोड़े? तो बोला ताकि आप एक काम करिए, आप ज्ञान प्राप्त कर लीजिए, आप अविद्या पे मत जाइए। तो जितनी भी फिलोसफी है, 9 की 9 फिलोसफी, हर कोई सारे दुख के पीछे कारण अविद्या को मानता है। अविद्या मतलब, ठीक है, जो नॉलेज क्लियर है, ठीक है, are you getting the point, ठीक है, क्लियर है, हाँ। चलिए नेक्स्ट हम लोग आते हैं right understanding. Are you getting the point? हाँ, तो राइट अंडरस्टैंडिंग मतलब गौतम बुद्ध ने बोला कि उस तृष्णा को, उस अविद्या को खत्म कर सकते हो, उसके लिए हमारे पास एक मार्ग है, उस मार्ग को बोला गया अष्टांगिका मार्ग, ठीक है, हाँ, क्लियर है, हाँ। अब देखेंगे राइट अंडरस्टैंडिंग। राइट अंडरस्टैंडिंग मतलब एक सबसे अच्छा एग्जांपल देता हूं। एक व्यक्ति है, ठीक है, तो समझिएगा मेरी बात को समझिएगा। एक पर्सन है, काफी दुखी है, ठीक है, काफी दुखी है, ठीक है, हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि हम लोग को मालूम भी होना चाहिए। एक पर्सन है काफी दुखी है, और वो खुशहाल आदमी को देखकर चिढ़ता है कि भाई इसके पास खूब पैसा है, सारी संसारिक चीजें हैं। तो गौतम बुद्ध कहते हैं कि जब किसी को खुशी में देखो तो चिढ़ो मत, ठीक है, एक बार उसके पास जाकर बैठो, जब तुम उसके विश्वास को जो जीत लोगे तो वह खुद ही बताएगा कि मैं सामाजिक कार्य क्यों करता हूं, क्योंकि मेरे घर में कला है, इसलिए मैं हमेशा घर से बाहर रहता हूं। मेरे पास पैसा तो है लेकिन मैं दिन रात सो नहीं पाता हूं, क्योंकि कल कब ये पैसा चोरी हो जाए। तो अमीर आदमी भी सुखी नहीं है, ठीक है, जो आदमी आपको सामाजिक रूप से दिख रहा है बहुत सुखी है, तो वो घर में सुखी नहीं है, इसलिए वो समाज में घूम रहा है। कहने का मतलब हर एक व्यक्ति के पास में दुख है, तो हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए, सम्यक दृष्टि, राइट अंडरस्टैंड, ठीक है। अगर हम एक बार चीजों को समझ लेंगे तो हमारा आपसी द्वेष खत्म हो जाएगा, हम एक दूसरे से जलना चिढ़ना बंद कर देंगे। ये पहला थॉट यहां पे जन्म लेता है, ठीक है, हाँ। उसके बाद क्लियर है, सेकेंड आया right thought. Are you getting the point? अब राइट थॉट क्या है, ठीक है, क्लियर है जी? तो राइट थॉट क्या है? तो बोला गया कि जो राइट अंडरस्टैंडिंग है, जो आपकी जो थिंकिंग है, जो इवोल्यूशन है, ठीक है, इसको आप कैसे खत्म कर सकते हो? जब आपके विचार सही होंगे, आपकी सोच सही हो। जब सोच सही होगी तो फिर आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। जैसे तो शायद आप सभी को मालूम होगा, that become more important, ठीक है, हाँ, that become more important. Clear है? राइट थॉट, ठीक है, राइट थॉट मतलब क्या समझना, जैसे कि एक बहुत ही अच्छा इसमें एक स्टोरी फॉर्मेट में ही है, जैसे मैं आपको अपने शब्दों में बता दूं, जब टेस्ट में कोई व्यक्ति टॉप करता है, ठीक है, तो आप उससे चिढ़ने लगते हो कि यार यार ये टॉप पे आया है। आपके अंदर भले ही कोई एक जलस की फीलिंग आती है, ठीक है, लेकिन आप उसके साथ बैठो तो आपको पता चलेगा कि भाई साहब कितनी मेहनत करके वो यहाँ पे पहुंचा, उसने कितने कष्ट झेले तो आज वो टॉप पे आ रहा है, ठीक है। तो आपको अगर अपने अंदर द्वेष को खत्म करना है तो आप अपने थॉट को जनरेट करो। और राइट थॉट क्या होगा मालूम है आपको? Are you getting the point? Right thought क्या होगा? तो बोला जाता है कि राइट थॉट मतलब एक ही चीज होती है, और that is, ठीक है, that is the point, ठीक है, जहां पे मैं आपको बता दूं कि that become more important कि हम सब क्यों नहीं मिलकर टॉप करते हैं। जिस दिन तुम्हारे अंदर ये भावना आ जाएगी कि सर टेस्ट में मुझे टॉप करना है, गलत है। जिस दिन ये भावना आ जाएगी कि हम सब टॉप करेंगे टेस्ट में, वो सही है। ये राइट थॉट आपको राइट अंडरस्टैंडिंग देगा। सबसे बड़ा जिम्मेदार ये राइट थॉट है। Are you getting the point? और यही आपको राइट अंडरस्टैंडिंग देगा। क्लियर है? जिस दिन आप ये सोचो कि केवल मैं टेस्ट में टॉप करूं, तो उस दिन आप हमेशा जेलस फील करोगे। मान लो किसी दिन टेस्ट में टॉप नहीं कर पाए, आप जो टॉप करेंगे उससे जल जाओगे, अरे यार ये टेस्ट में टॉप कर गया। ठीक है, क्लियर है? Are you getting the point? और फिर यहीं पे आ जाता है कि जब हम सब टॉप करेंगे तो भाई ठीक है ना, आप तीसरे चौथे पे आए, लेकिन हम सबने ये सोचा था कि हम सब टॉप करेंगे तो खुशहाली हमेशा रहेगी। तो this is called right thought. फिर आता है राइट स्पीच। ठीक है, गौतम बुद्ध कहते हैं तीन प्रकार की चीज इन्होंने बोली कि जहां जरूरत ना हो वहां मत बोलो, ठीक है, जैसा समझना, ठीक है, हाँ, जहां जरूरत ना हो वहां मत बोलो, ठीक है, that become more important. Clear है? अब जहां जरूरत ना हो वहां बोलो ही मत, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, the second the biggest point कि जहां जरूरत हो वहां उचित बोलो, जहां जरूरत हो वहां सही बोलो। और थर्ड पॉइंट कि कभी भी गलत मत बोलो। Are you getting the point? समझ रहे हो? अभी समझना, जैसा आप देखोगे डेली लेक्चर में दो चार ऐसे नमूने आ जाते हैं जो हमेशा गलत कुछ ना कुछ बोलेंगे लेक्चर में, ऐसा वैसा। हमको क्या मुसीबत है कि हमारा क्या कर लेते हैं या ये आपका क्या कर लेते हैं, ठीक है। मैंने चैट ऑफ कर दिया, आप चैट ऑफ कर दे, वो बोलते रहेंगे, ठीक है। वो संसार से कुंठित आदमी है, उनका डेवलपमेंट कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो बोला जाता है कि या तो दो, जैसे दो लोग आपस में बोल रहे हैं, इनके बीच में मत बोलो, कोई जरूरत नहीं है, तुम्हारी बोलने की जरूरत ही नहीं है। अगर तुम इनके बीच में बोले तो तुम फंस जाओगे, ठीक है, क्योंकि वहां पे तुम्हारे लिए उचित है ही नहीं बोलना, पहली चीज। और जहां बोलो वहां सही बोलो, ठीक है, और वरना फिर चुप हो जाओ। जैसे गौतम बुद्ध ईश्वर के नाम पे चुप हो गए, अगर कहीं बोल देते, समझ रहे हो, ठीक है, हाँ, अगर कहीं बोल देते गौतम बुद्ध ईश्वर के नाम पे, तो फिर तो बुद्धिस्ट फिलोसफी डेवलप हो ही नहीं सकती थी। क्यों? फिर तो क्लेश शुरू हो जाता, वैदिक सोसाइटी हावी हो जाती, ठीक है, हिंसा पे आदमी उतारू हो जाता। वो चुप हो गए, उन्होंने वेद पे बोला, ईश्वर पे बोला ही नहीं, ठीक है, क्योंकि वो बहुत बड़ी चोट होती, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर आता है राइट एक्शन, क्लियर है, अच्छे कर्म, ठीक है, यहाँ पे कर्मा थ्योरी आ जाती है, कर्मा थ्योरी, ठीक है। तुम्हारे कर्म अगर अच्छे होंगे, अगर तुम नीम के पेड़ बोओगे तो नीम ही मिलेगा, और आम की पेड़ अगर लगाओगे तो आम ही मिलेगा। तो आपको अपने कर्म पे ध्यान देना होगा। और कर्म के अलावा फिर राइट लिवलीहुड। अब राइट लिवलीहुड क्या है, तो आइए जरा देखते हैं। राइट लिवलीहुड का मतलब होता है, समझेंगे, बोला जाता है कि आपने इसमें चाणक्य को मैं लाना चाहूंगा, Chanakya become more more important. Kautilya का नाम सुना होगा आपने। तो चाणक्य कौटिल्य ने बोला कि एक इंसान को उतना ही कमाना चाहिए जितने उसकी जरूरत हो, ठीक है। जरूरत से ज्यादा धन किसी के लिए भी अच्छा नहीं होता है, इसे कहते हैं राइट लिवलीहुड। जैसे खूब पैसा है तो बीमारी भी है, ठीक है, खूब पैसा है तो बीमारी भी है, ठीक है। अब बीमारी है तो वो पैसा डॉक्टर के पास जाएगा, ठीक है। खूब पैसा है बीमारी नहीं है, तो डाकू के पास जाएगा। मतलब एक जरूरत से ज्यादा पैसा जो होता है, ठीक है, जिसे कहते हैं हराम का पैसा हराम में जाता है, वो कॉन्सेप्ट यहां पे है। गलत तरीके से कमाया गया धन गलत चीजों में ही खत्म हो जाता है, इसे कहते हैं राइट लिवलीहुड। ठीक है, क्लियर है? हाँ। अच्छा, उसके बाद फिर राइट एफर्ट। बोला गया कि हमें एफर्ट जो है ना वो सही दिशा में लगाए जाने चाहिए। सही दिशा मतलब एफर्ट का डेवलपमेंट सही दिशा में, मतलब जैसे आप किसी के घर पे गए, ठीक है, अच्छे छोले भटूरे बने हुए हैं, तुमने पूरी ताकत लगा दी छोले भटूरे खाने में, ठीक है, आप अपने घर आए, बीमार पड़ गए, डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने आपका इलाज किया, खूब पैसे लिए, आपका परिश्रम गलत जगह पे था, ठीक है। तो बोला गया कि राइट एफर्ट होना चाहिए, एक व्यक्ति को मेहनत करनी चाहिए, एफर्ट करना चाहिए, लेकिन एफर्ट की दिशा सही होनी चाहिए, ठीक है। आप समाज में किसी के भले के लिए चार कदम चल जाए वो सही है, लेकिन आप कुछ खाने के लिए चार कदम जा रहे हो तो वो बीमारी लेके आएगी। तो दोनों जगह परिश्रम हो रही है, ठीक है, दोनों जगह परिश्रम हो रहा है, मेहनत दोनों कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर है? हाँ क्लियर है। तो ये एक डेवलपमेंट है। फिर आता है राइट माइंडफुलनेस, ठीक है, are you getting the point? Right mindfulness. अब राइट माइंडफुलनेस क्या है, तो let me give you the example, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। राइट माइंडफुलनेस मतलब क्या है, सिंपल सी चीज है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, देखेंगे। राइट माइंडफुलनेस का मतलब होता है कि तुम्हारी सोच, ठीक है, कहने का मतलब कि जब तुम्हारे एफर्ट अच्छे होंगे तो तुम्हारा मन शांत होगा, जब तुम्हारे एफर्ट खराब होंगे तुम्हारा मन कभी भी शांत नहीं हो सकता है, ठीक है। किसी के साथ अच्छा करोगे तो अच्छा ही मिलेगा, बुरा नहीं मिलेगा, और किसी के साथ बुरा करोगे तो कभी भी राइट माइंडफुलनेस नहीं होगा, ठीक है। और उसके बाद फिर लास्ट आता है कंसंट्रेशन, ठीक है। और इन सभी के बाद में आप कंसंट्रेशन करोगे तो फिर यहीं से गौतम बुद्ध कहते हैं कि जब आप ये अष्टांगिका मार्ग को फॉलो कर लोगे तो तुम बूढ़े तो होगे लेकिन बूढ़े होने का एहसास नहीं होगा, चेतना नहीं होगी, ठीक है। तुम्हारी मृत्यु तो होगी लेकिन मृत्यु होने के बाद गम नहीं होगा। जैसे लोगों की मृत्यु होती है तो जो लोग परिवार के होते हैं वो दुख में रहते हैं, और जिसकी मृत्यु हो रही होती है वो भी दुख में जाता है।
जब आप इन सभी मार्ग को फॉलो करोगे तो तुम्हारी मृत्यु तो सुखद होगी, फिर तुम्हारे आसपास के लोग जो इन चीजों को समझ चुके हैं वह तुम्हारे जाने के बाद में दुख नहीं होंगे, बल्कि वो यह सोचेंगे इन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो गई। इस प्रकार से संसार से सारे दुख समाप्त हो जाएंगे, ठीक है, और एक दिन संसार में सभी को मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। और ये जो अविद्या, जन्म मरण और जरा मरण का भाव चक्र सागर है, इससे सब कोई मुक्त हो जाएगा। इसी को कहते हैं बुद्धिस्ट फिलोसफी, ठीक है। हाँ ठीक है, ये एक जो पॉइंट है यही मैं आज आपको समझाना चाहता था। तो I hope you get my point, ठीक है, क्लियर है। तो बस यहां तक था, याद रखेंगे। सो याद रखेंगे, इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, ठीक है। यूज कोड दीपक1, ठीक है, फॉर गेटिंग 10% डिस्काउंट। और this is my Telegram ID, ठीक है, लेक्चर के पीडीएफ और नोट्स यहीं पे मिलेंगे, ठीक है। तो bye bye, take care, have a good day. कल मिलेंगे हम लोग जैनिज्म फिलोसफी के साथ में, ठीक है। और फिर हम मंडे को करेंगे, मंडे को क्लास नहीं रहेगी, संडे मंडे ऑफ रहेगा, ट्यूसडे को।